हेलो फ्रेंड्स, आज हम बना रहे हैं साबूदाने की खीर। ये देखिए, मैंने दो सौ ग्राम साबूदाना लिया है। इसको बर्तन में डाल के धो लेंगे। इसको इतना धोना है कि इसका दूधिया कलर निकलना बंद ना हो जाए। इस पानी को अलग निकाल देंगे बर्तन में। अब इसमें वापस पानी डाल के इसको दो घंटे के लिए भीगने के लिए छोड़ देंगे। गैस पे चढ़ा दी है मैंने कढ़ाई, इसमें डाला एक चम्मच देसी घी। अब इसको गर्म होने देंगे जब तक हम भीगे सा भीगे हुए साबूदाने को देखते हैं। ये देखिए, साबूदाना बिल्कुल भीग चुका है और बिल्कुल बहुत ही देखो मुलायम हो गया और एकदम खिला खिला है, बिल्कुल चिपक नहीं रहा ये। साबूदाने को डालेंगे हम कढ़ाई में। अब इसको दो मिनट तक फ्राई करेंगे। इसको ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, यदि आपने ज़्यादा फ्राई किया तो ये बहुत ही चिपचिपे हो जाएंगे। ये देखिए, बिल्कुल एकदम खिला खिला साबूदाना है। जब भी आप साबूदाने की खीर बनाएं तो दूध को पहले ही अलग से बर्तन में गरम कर लें। दूध को इतना गरम करना एक एक उबाल आ जाए। दूध को डाल रहे हैं हम कढ़ाई में। इसको अब अच्छे से मिला देंगे। अब ये हमारा खीर में भी उबाल आ गया और गाढ़ी हो चुकी है। अब इसमें डालेंगे ड्राई फ्रूट्स। मैंने इसमें दो ही ड्राई फ्रूट्स यूज किए हैं, बादाम और काजू। आप इसमें अपनी स्वाद अनुसार और भी ड्राई फ्रूट्स ऐड कर सकते हो। अब इसको पकने के लिए ढक्कन लगा के पाँच मिनट के लिए छोड़ देंगे। अब देखिए, ढक्कन हटा के देखा, खीर बहुत गाढ़ी हो चुकी है। अब इसमें अपनी स्वाद के अनुसार चीनी डालेंगे। इस खीर को आप जन्माष्टमी के फास्ट में यूज करते हैं और घर पे भी ऐसे भी बना के खा सकते हो आप। खीर बहुत ही अच्छी बन गई। अब इसको देखिए सर्व करके दिखाती हूँ। ये देखिए, बिल्कुल मोती के जैसे दाने चमक रहे हैं, एकदम बिल्कुल खिली खिली हुई खीर बनी है। और ये हमारी साबूदाने की खीर रेडी है। खाइए और खिलाइए। Thank you for watching.